अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, कैसे हो? I hope आप अच्छे होंगे। चलो बच्चों, आज हम क्लास वन हिंदी में एक ही मात्रा का अभ्यास करते हैं। बच्चों, एक ही मात्रा जिसको हम ए से एरी बोलते हैं। हम स्वर शब्द जब बोलते हैं, अ, आ, ई ई, उ ऊ, री, ए, है ना, ए से एरी। तो आज हम एक ही मात्रा का अभ्यास करते हैं। बच्चों, यहाँ हमें कुछ पिक्चर्स दिए हैं, वो पिक्चर को देखकर हम एक ही मात्रा का अभ्यास करते हैं। ए ए से एरी। बच्चों, यहाँ सबसे पहला पिक्चर आपको कौन सा दिखाई देता है? एरी का। एरी का पिक्चर है। यहाँ लिखा है ए और ड और ड के साथ ई की मात्रा लगाई है, एरी। तो बच्चों, ये जो एरी में ये जो ए है वो ए स्वर के रूप में दिया हुआ है। इसके बाद है एक। क्या है? एक, जिसको आप वन बोलते हो, इसको हिंदी में एक कहा जाता है। तो यहाँ एक लिखा हुआ है, तो एक में ये जो ए है वो भी स्वर है। बच्चों, यहाँ मात्रा नहीं है। एरी और एक, ये दोनों में हमें ए स्वर के रूप में दिया हुआ है। फिर उसके बाद है पेड़। क्या है? पेड़, जिसको हम री की मात्रा में पढ़ चुके हैं, उसको वृक्ष भी कहा जाता है। तो ये पेड़ का पिक्चर है। पेड़ में प के ऊपर एक ही मात्रा लगाई गई है। बच्चों, जैसे हमने पढ़ा कि जब भी ये जो स्वर होता है वो स्वर व्यंजन वर्ण के साथ आता है, तो उसकी ये जो मात्रा होती है वो मात्रा लगाई जाती है। तो यहाँ प है, व्यंजन है, उसके साथ एक ही मात्रा लगी हुई है, तो उसको हम रीड करेंगे पेड़। फिर उसके बाद ये है, क्या है? एप्पल। वेरी गुड। लेकिन एप्पल को हिंदी में सेब कहा जाता है, जाता है। तो सेब में स के साथ एक ही मात्रा लगी हुई है। फिर है शेर। आप कहते हो ना शेर, जो जंगल का राजा होता है, जंगल में रहता है, तो से उसको हम क्या कहते हैं? शेर कहते हैं। तो शेर में ये जो शरबत वाला स है उसके साथ एक ही मात्रा लगी हुई है। तो बच्चों, यहाँ हमें ये एक ही मात्रा सबसे लगती है वो हमें बताया है। मैं फिर से एक बार रिपीट कर रही हूँ, एरी और एक। तो एरी और एक में ये जो ए है वो हमें सीधा स्वर के रूप में दिया है, यहाँ कोई मात्रा नहीं है। फिर पेड़, सेब और शेर। तो पेड़ में प के ऊपर एक ही मात्रा है, सेब में स के ऊपर एक ही मात्रा लगाई गई है और शेर में स के ऊपर एक ही मात्रा लगाई गई है। बच्चों, ये व्यंजन वर्ण है, इसीलिए उसके साथ उनकी जो मात्रा होती है वो मात्रा लगती है। अब बच्चों, हम मात्रा वाले शब्द देखते हैं।
यहाँ हमें कुछ शब्द दिए हैं बच्चों, ये शब्द हम रीड करते हैं। रेल, रेल में र के साथ एक ही मात्रा लगी हुई है तो उसको हम रीड करेंगे रेल। फिर है क, क के साथ एक ही मात्रा लगी है तो के, ल और ल के साथ आ की मात्रा लगी है तो उसको हम रीड करेंगे केला। उसको हम क्या रीड करेंगे? केला। फिर है म, म के ऊपर एक ही मात्रा तो मैं, फिर ह न ट, तो उसको हम रीड करेंगे मेहनत। उसको हम क्या रीड करेंगे बेटा? मेहनत। फिर उसके बाद है बेल। क्या है? बेल, बैल नहीं बेल, ओके। ब, ब के ऊपर एक ही मात्रा लगी हुई है और फिर ल है, बेल। क्या होता है? बेल। फिर से ब है और ब के ऊपर एक ही मात्रा लगी है तो उसको हम रीड करेंगे बे। फिर लिखा है ल और ल के साथ आ की मात्रा तो उसको हम रीड करेंगे ला, बेला। क्या रीड करेंगे? बेला। फिर है म और म के ऊपर एक ही मात्रा लगी है, फिर है ह, फिर से म दिया है और उसके साथ आ की मात्रा लगी हुई है तो माँ और न लिखा हुआ है तो वो क्या होता है? मेहमान। क्या होता है बेटा? मेहमान। तो मेहमान में म के ऊपर एक ही मात्रा लगी हुई है। फिर इसके बाद है खेल। क्या है? खेल। खेल में ख के साथ एक ही मात्रा लगी हुई है। बेसन, बेसन में ब के साथ एक ही मात्रा लगी हुई है। फिर सड़क वाला स और नल वाला न, बेसन, उसको रीड करेंगे बेसन। फिर है म, म के साथ एक ही मात्रा लगी है में। फिर ड है, ड के साथ एक ही मात्रा लगी हुई है डी। फिर दिया है क और ल तो उसको हम रीड करेंगे मेडिकल। उसको क्या रीड करेंगे? मेडिकल। फिर आगे है ट और ट के साथ एक ही मात्रा लगी है टे, फिर ल, क्या है? ल, टेल। उसको हम क्या रीड करेंगे बेटा? टेल। फिर इसके बाद आगे है र, र के साथ एक ही मात्रा लगी है रे, स, म, तो उसको हम रीड करेंगे रेशम। क्या रीड करेंगे? रेशम। फिर है रेलगाड़ी। क्या लिखा हुआ है? रेलगाड़ी। बच्चों आप जिसको ट्रेन कह रहे हो उसको रेलगाड़ी कहा जाता है। तो रेलगाड़ी में र के ऊपर एक ही मात्रा लगी हुई है, फिर ल है, फिर गमला वाला ग है, उसके साथ आ की मात्रा लगी हुई है, फिर ड दिया हुआ है और उसके साथ ई की मात्रा लगी हुई, तो उसको बच्चों हम रीड करेंगे रेलगाड़ी। क्या रीड करेंगे? रेलगाड़ी। इसे मैं एक बार ये रीड कर रही हूँ। रेल, केला, मेहनत, बेल, बेला, मेहमान, खेल, बेसन, मेडिकल, तेल, रेशम, रेलगाड़ी। तो बच्चों, हमें यहाँ ये जो रेड कलर से दिया हुआ है वो एक ही मात्रा है। कौन सी मात्रा है बच्चों? एक ही मात्रा। तो ये जो एक ही मात्रा है वो एक ही मात्रा हम व्यंजन वर्ण के साथ लगाकर अलग अलग शब्द बना सकते हैं। बच्चों, जैसे हमने देखा कि ये जो मात्रा होती है वो व्यंजन वर्ण के साथ लगाई जाती है। तो बच्चों, आपको भी व्यंजन वर्ण के साथ ऐसी मात्रा लगा के अलग अलग शब्द को बनाना है। छोटे छोटे शब्दों को आपको बनाना है। अब बच्चों, हम नोटबुक में सीखते हैं एक ही मात्रा। ओके, एक ही मात्रा। ये जो ए है वो स्वर है और ये उसका जो सिंबल है वर्ण, व्यंजन वर्ण के साथ लगाया जाता है। तो जब भी ये व्यंजन वर्ण होता है, व्यंजन वर्ण के साथ उसकी जो मात्रा होती है वो मात्रा लगती है। तो बच्चों, ये एक ही मात्रा है। मैंने यहाँ कुछ व्यंजन वर्ण लिए हुए हैं। यहाँ ये जो व्यंजन वर्ण है वो व्यंजन वर्ण लिखे हुए हैं क, ग, ज, म और स। बच्चों, ये व्यंजन है। अब व्यंजन वर्ण के साथ हम एक ही मात्रा लगाएंगे। क्या लगाएंगे? एक ही मात्रा। तो क के साथ एक ही मात्रा लगाते हैं तो के, ग के साथ एक ही मात्रा लगाते हैं गे, ज के साथ एक ही मात्रा लगाते हैं जे, म के साथ एक ही मात्रा लगाते हैं तो मे, और स के साथ एक ही मात्रा लगाएंगे तो से। तो बच्चों, इसी तरह व्यंजन वर्ण के साथ हम एक ही मात्रा लगाएंगे। आगे हम कुछ शब्द बनाना सीखते हैं। बच्चों, यहाँ है ए प्लस ड और ड के साथ ई की मात्रा। ओके, ए री। अब बच्चों, हमने उसका शब्द बनाया एरी। कैसे शब्द बनाना है? ये जो बीच में वाला जो प्लस है वो प्लस को हमें हटा देना, यानी उसको निकाल देंगे और ये ए और डी दोनों को हम साथ में लिखेंगे। तो ये क्या बन जाता है? एरी। तो एरी में ये जो ए है वो स्वर है, यहाँ कोई मात्रा नहीं है। फिर आगे दिया हुआ है क और क के साथ ए की मात्रा प्लस ल और ल के साथ आ की मात्रा लगी। बच्चों, हम अब हमें शब्द बनाना है। तो शब्द बनाने के लिए ये प्लस को हमें हटा देना है और ये दोनों को हम साथ में लिखेंगे। क के साथ एक ही मात्रा है तो के और ल के साथ आ की मात्रा है तो ला, यानी ये दोनों वर्णों को हम साथ में लिखेंगे, बीच में गैप छोड़ना नहीं है। तो ये क्या होता है? केला। क्या होता है? केला। अब कुछ शब्द बनाते हैं एक ही मात्रा वाले। यहाँ मैंने लिखा हुआ है स ह और ह के साथ एक ही मात्रा, तो उसको हम हे और ल के साथ एक ही मात्रा, तो उसको बच्चों हम रीड करेंगे सहेली। क्या रीड करेंगे? सहेली। फिर लिया है र, र के साथ एक ही मात्रा, तो रे और उसके साथ त है, तो रेत, उसको हम क्या रीड करेंगे? रेत। और फिर है ह, व और व के साथ एक ही मात्रा लगी है और ल के साथ एक ही मात्रा लगी है, तो उसको हम रीड करेंगे हवेली। उसको क्या रीड करेंगे? हवेली। और लास्ट में लिखा हुआ है ल और ल के साथ आ की मात्रा, तो ला ल, फिर टमाटर वाला तो, उसके ऊपर एक ही मात्रा लगी हुई है, तो टे और फिर न, तो उसको हम रीड करेंगे लालटेन। बच्चों उसको हम क्या रीड करेंगे? लालटेन। तो इसी तरह हम एक ही मात्रा लगाकर शब्द बना सकते हैं। तो बच्चों I hope आपको मैंने ये जो एक ही मात्रा का अभ्यास करवाया वो अच्छे से समझ में आ गया होगा। बच्चों अपनी सेहत का ध्यान रखना। Thank you, धन्यवाद।